बूंदी_नैनवां थाना क्षेत्र में नेशनल हाईवे 148 डी पर जजावर माताजी गेट के पास मंगलवार रात दो वाहनों में जबरदस्त भिड़ंत हो गई। हादसे में एक वाहन के ड्राइवर की इलाज के दौरान कोटा में मौत हो गई, वहीं दूसरे वाहन का ड्राइवर हादसे के बाद फरार हो गया। हादसा रात करीब एक बजे हुआ। नैनवा पुलिस के अनुसार मंगलवार रात करीब एक बजे नेशनल हाईवे 148 डी पर माताजी के गेट के पास दो वाहनों में भिड़ंत हो गई। कोटा से लहसुन भरकर जयपुर जा रही पिकअप गाड़ी का टायर अचानक फट गया और वह असंतुलित होकर सामने से आ रहे ट्रक से टकरा गई। दोनों वाहनों में टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि ट्रक के आगे का हिस्सा पूरी तरह से डैमेज हो गया है। ट्रक ड्राइवर रामकेश केबिन में फंस गया, जिसे घायल अवस्था में निकालकर बूंदी रेफर किया गया था। प्राथमिक उपचार के बाद उसे कोटा रेफर किया गया, जहां इलाज के दौरान बुधवार सुबह उसने दम तोड़ दिया। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों के सुपुर्द किया है। मोबाइल और नकदी गायब। दोनों वाहनों की भिड़ंत के बाद आधी रात में काफी देर तक तो कोई मदद के लिए नहीं पहुंचा। बाद में हादसे की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और ट्रक ड्राइवर को बूंदी अस्पताल पहुंचाया। ट्रक ड्राइवर के साथी ने बताया कि रामकेश की जेब में नौ हजार रुपए नकद थे, जो गायब है। मौके पर उसका मोबाइल भी नहीं मिला। मोबाइल का कवर पास ही पड़ा है। लहसुन से भरी पिकअप ओवरलोड थी, वहीं ट्रक में मैगी भरी हुई थी। हादसे के बाद पिकअप का ड्राइवर फरार हो गया है। रात में ही लहसुन को दूसरी गाड़ी में भरकर ले गए।
सर इधर से गाड़ी आ रही थी जयपुर से, सामने से पिकअप आई तो पिकअप का पीछे ओवरलोड थी, उसमें लहसुन भरा हुआ था, तो वो पिकअप का पीछे का गर्म होके टायर फट गया, वो बैलेंस बिगड़ने से ये बड़ी गाड़ी के अंदर घुस गई। इसका ड्राइवर का वो खत्म हो गया, कोटा हॉस्पिटल में उसका पोस्टमार्टम चल रहा है। और ये दोनों गाड़ी यहीं पे है, पिकअप का ड्राइवर भग गया यहाँ से, उसका माल वो क्रॉस करा के दूसरी।
बूंदी जिला मंडल हेड नरेंद्र कुमार शर्मा की रिपोर्ट।